दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों सुप्रभात, गुड मॉर्निंग आप सभी को। तो दोस्तों नर्सिंग ऑफिसर एंड फार्मासिस्ट भर्ती ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 23 दिसंबर, महज चंद दिन बाकी हैं, लेकिन फॉर्म भरने में दिक्कत आ रही है। सबसे बड़ी जो समस्या है, एक बार अपना मोबाइल नंबर डालते हैं, उस पर एक ओटीपी आता है, उसके बाद आधार वाले नंबर डालने के बाद जो आपका मोबाइल नंबर लिंक है आधार से, उस पर एक ओटीपी आता है। तो जो पहले वाला जो ओटीपी है आगे बताने वाला हूँ। इसके अलावा जो और भर्तियों के आवेदन शुरू होंगे तेईस तारीख से या तीस तारीख से, उनके लिए भी एक सूचना दूंगा मैं कि उनको किस तरीके से करना है। और अगर अभी भी आपने फार्मासिस्ट और नर्सिंग ऑफिसर का फॉर्म नहीं भरा है तो ई मित्र की दुकान पर जाने से पहले आप लोग घर पे एक चीज़ करके जाइएगा, ताकि आपको वहाँ पर वेट नहीं करना पड़े। अगर कहीं दूर जा रहे हैं बीस तीस किलोमीटर भरने के लिए फॉर्म, तो पैसा ना खर्च करना पड़े। तो पहली बात तो ये आज के जोधपुर दैनिक भास्कर की खबर है, आप लोगों ने पढ़ ली होगी। आरएनएस के सभी प्लेटफॉर्म पर हमने ये न्यूज़ सुबह ही पब्लिश कर दी थी, डाल दिया था इसे, तो देख सकते हैं। नर्सिंग पैरामेडिकल भर्ती में आवेदन तेईस तक, ऑनलाइन फॉर्म भरने में आ रही है दिक्कत, मोबाइल नंबर डालने पर नहीं मिल पा रहा ओटीपी। जो पहला ओटीपी वो मिल जा रहा है, दूसरा जो है उसमें एक वजह है दोस्तों कि जब आप लोग आधार नंबर डालते हैं तो आधार की वेबसाइट से वो डेटा वहाँ पे सर्वर उठाता है, तो आधार वेबसाइट की गलती है यहाँ पर। अगर आप लोग सिफू को दोष दें तो मुझे लगता है कि ये सही नहीं होगा, या फिर चिकित्सा विभाग को दे तो ये आधार की वेबसाइट से जो लिंक इन्होंने किया है तो वहाँ से सर जो डेटा जो उठाया जा रहा है आप लोगों का आधार नंबर से ऑथेंटिकेशन जो किया जा रहा है, तो यूआईडीएआई की वेबसाइट है, वहाँ से दिक्कत है पूरी। तो ये फॉर्म भरने में जो दिक्कत आ रही है इसी को आप लोग देख सकते हैं। तेईस तारीख है और किस तरीके से आप लोगों को अब आगे करना है। सबसे पहले आप लोग वेबसाइट पर जाएं और इस तरीके से लिंक आपको दिखेगा, उस लिंक पर आपको क्या करना है, सर्वप्रथम क्या करना है दोस्तों, अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है। जो भी मोबाइल नंबर चालू हो डाल सकते हैं। इस पर एक ओटीपी आएगा, ठीक है। उस पर जब ओटीपी आएगा उसके बाद आपको आधार कार्ड वाला जो ओटीपी है, आधार कार्ड नंबर डालने पड़ेंगे, एक कैप्चा कोड डालना पड़ेगा और उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना पड़ेगा। फिर उसके बाद जो इंटरफेस जो आपके सामने आएगा वो ये आएगा, क्या आएगा, ये आएगा। इसमें आप लोग कोई सा भी चूज कर सकते हैं जो भी फॉर्म आप भर रहे हैं। उसके बाद जो है आप इस पर चले जाएंगे। तो अब आप लोगों को क्या करना है, जो लोग सिर्फ ई मित्र पर डायरेक्ट जा रहे हैं और वहाँ पे जाके ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, तो उनके लिए एक अपडेट मैं देना चाहूँगा। और सभी के लिए है ये, जो एएनएम्स बहनें हैं जिनका फॉर्म तेईस तारीख से स्टार्ट होगा, और जो लैब टेक्नीशियन और रेडियोग्राफर उनके लिए भी है, बता देता हूँ अभी। सबसे पहले आप लोग अगर आपने नर्सिंग ऑफिसर फार्मासिस्ट का फॉर्म नहीं भरा है तो आप लोग अपने मोबाइल से सबसे पहले ट्राई करें। क्या करेंगे, सबसे पहले मोबाइल नंबर डालेंगे, उस पर ओटीपी लेंगे। उसके बाद जो अगर आपके मोबाइल पर आधार वाला ओटीपी आ जा रहा है तो जब आपके सामने आधार का ओटीपी आ जाए और इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों के सामने आए तो आप लोग ई मित्र की दुकान पर चले जाएं। जब आपके पास इस तरीके से नहीं आ रहा है तो आपको वहाँ पर भी नहीं आएगा। इसलिए कहीं शॉप्स पर जा रहे हैं आप फॉर्म भरवाने के लिए, मित्र की दुकान पर, ई मित्र केंद्र पर, तो आप सबसे पहले अपने फ़ोन में जा कर के सिफू की वेबसाइट है या फिर राज्य स्वास्थ्य की वेबसाइट है, उस पर ऑनलाइन फॉर्म भरने का जो लिंक है उस पर क्लिक करें। उस पर अपने फ़ोन में ही घर पर कोशिश करें कि ये सारी चीज़ें आप आधार कार्ड का जो ओटीपी है तब तक आप लोग कोशिश कर लें। अगर आधार कार्ड का ओटीपी अगर, अगर आप लोगों का घर पे आ जाता है तो आप लोगों को समस्या नहीं होगी। फिर आपको ये इंटरफेस मिलेगा और इस इंटरफेस के बाद आपको ये इंटरफेस मिलेगा, ठीक है। अब जैसे क्या कि जैसे मैं मेरे मोबाइल में इस तरीके से करता हूँ तो मेरे सामने ये इंटरफेस आ जाता है डायरेक्ट फॉर्म भरने का, क्योंकि मैंने जैसे ही 25 तारीख को फॉर्म स्टार्ट हुए थे 25 नवंबर को, मैंने उसी दिन चेक करने के लिए ये सारी चीज़ें की थी। मेरा ये मोबाइल नंबर डाला, मेरा ये आधार नंबर डाला, वो सारा तो उस दिन हो गया था। तो मेरे को क्या अब दिक्कत नहीं होगी अगर मुझे फॉर्म भरना है। बेसिकली मैं नर्सिंग से नहीं हूँ तो मुझे फॉर्म भरना भी नहीं है, लेकिन बता रहा हूँ कि ये इंटरफेस मेरे में हर बार आ जा रहा है। तो आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले घर पर ही ये सारी चीज़ें ट्राई कर लेनी है। ई मित्र पर जा रहे हैं, सबसे पहले घर पर देख लें ये सारी चीज़ें करके। और जो ए एन एम्स के फॉर्म शुरू होंगे उनके लिए भी बता दे रहा हूँ कि आपको भी जब तेईस तारीख से फॉर्म शुरू हों तो आपको क्या करना है, तेईस तारीख को इस तरीके की चीज़ें करके रख लेनी है, ठीक है। तेईस तारीख को ही आपको करके रख लेनी है। मुझे पता है कि तेईस को सब लोग फॉर्म नहीं भर पाएंगे क्योंकि संविदा जो एन एम है उनके एक्सपीरियंस बनने हैं, टाइम लगेगा, अपलोड होगा। तो जिनको भी ये समस्या होगी तो वो पहले इस तरीके से करके रखें, ठीक है। पहले तेईस तारीख को जैसे फॉर्म स्टार्ट हो या तीस तारीख को एल टी आर टी के स्टार्ट हो तो उसी दिन आपको क्या करना है, इस इंटरफेस तक चले जाना है, इस तक, ठीक है। इस तक आप लोग चले जाएंगे तो आपको फॉर्म भरने में कोई भी समस्या नहीं होगी। तो ये करके रखें और मोबाइल में ही आप लोग पहले ट्राई करें, कोशिश करते रहें। हो सकता है आप रात को लेट नाइट भी आप एक बार ये इंटरफेस करके छोड़ देंगे ना तो आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। मैंने आठ बज के इकतीस मिनट पे लिया था, अब टाइम शायद आठ चालीस हो रहा, वीडियो में रिकॉर्ड का जब कर रहा हूँ तो आप लोग देख सकते हैं। इस तरीके से करना है। बाकी ओटीपी की समस्या आ रही है, इसमें कोई शंका कोई किंतु परंतु नहीं है। सरकार को चाहिए कि वो इस जो डेट है उसको बढ़ाना चाहिए। और इसके अलावा एक्सपीरियंस जो लेटर हैं वो अभी तक जारी नहीं किए गए हैं, अनुभव प्रमाण पत्र, उस वजह से भी समस्या आ रही है क्योंकि संविदा कर्मियों ने फॉर्म ही नहीं भरा। तो इसे रिपोर्ट को, सॉरी, ऑनलाइन आवेदन की डेट को कम से कम दस दिन और बढ़ाना चाहिए ताकि सभी बच्चे हैं जो फॉर्म भर सकें। तो ये समस्या है। दैनिक भास्कर ने भी यही लिखा जो हमने बताया है, लेकिन आप लोगों को एक बार ये करके रखें। एग्री पे क्लिक करना सबसे पहले, एग्री पे क्लिक करने के बाद एक अलग इंटरफेस आएगा, यहाँ मोबाइल नंबर डालने हैं। इस मोबाइल नंबर का ओटीपी को जो आप लोग वेरीफाई करेंगे, उसके बाद आधार का आधार कार्ड नंबर डालना है, वहाँ पर एक कैप्चा कोड डालना है, सबमिट करना है। उसके बाद फिर आपके पास ये इंटरफेस आ जाएगा और जब इस, इस इंटरफेस पर आप लोग आ जाएंगे तो समझ लीजिए आपका फॉर्म भरा जाएगा। फिर उसके बाद दस मिनट की कहानी है पूरे फॉर्म भरने की, ठीक है। ये प्रोसेस था। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत।